Welcome back traders with another learning video. तो ट्रेडर्स, मैंने आपको पिछले दो पार्ट में ये सिखाया कि ट्रेडिंग करने के लिए आपको किन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है, और मैंने आपको ये भी सिखाया कि ये कैंडल्स कैसे बनते हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में PLAYLIST का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको दो कैंडल्स के बारे में बताऊंगा जो कि बुलिश कैंडल होते हैं मार्केट को ऊपर ले जाने में। पहला बुलिश एंगल्फिंग, दूसरा मैं आपको बताऊंगा मॉर्निंग स्टार। ये कैंडल्स एक अपने स्पेसिफिक जगह पे ही काम करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखो बुलिश एंगल्फिंग। बुलिश एंगल्फिंग का मतलब ही क्या है कि एक कैंडल ने दूसरे कैंडल को अपने अंदर समा लिया है। समा लेना मतलब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। एक छोटी सी मछली है, ठीक है, एक बड़ा सा मछली आया, उसने इसको खा लिया, मतलब इसको समा लिया अपने अंदर, इसी को हम इंगल्फिंग बोलते हैं। थोड़ा सा फैंसी वर्ड है बट चलेगा इतना, ठीक है। आपको मैंने एग्जाम्पल भी बता दिया कैंडल कहाँ काम करता है कहाँ काम नहीं करता है। सबसे पहले अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है तभी आपको कैंडल बने, तब आप ट्रेड ले सकते हो। बट रिमेंबर, आप सिर्फ कैंडल स्टिक्स पैटर्न से बड़े मूवमेंट को कैप्चर नहीं कर सकते हो। इसमें आपको छोटे छोटे टारगेट्स मिल जाएंगे, जैसे कि one is to one, one is to two. मैं आपको ये सब भी सिखाऊंगा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आने वाले वीडियो में, ठीक है। तो ये कहाँ काम करेगा? डाउन ट्रेंड में, एक सपोर्ट एरिया पे जहाँ पे मार्केट बहुत बारी रुके, ये मैं आपको आने वाली वीडियो में सिखाऊंगा, रेजिस्टेंस और सपोर्ट, ठीक है। और ये काम करता है ट्रेंड लाइन पे, ठीक है। और कहाँ पे काम करेगा? अगर मान लो कोई पैटर्न बन रहा है, जैसे कि यहाँ पर डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, और डब्ल्यू पैटर्न में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है दूसरे बॉटम पर, फिर भी ये काम करेगा, ठीक है। ये अपने स्पेसिफिक जगह पे काम करता है। मान लो मार्केट एक अप ट्रेंड में, तब ये वाला कैंडल ऐसे बने तो यहाँ पे ये काम नहीं करेगा, ठीक है, तो यहाँ पे ये काम नहीं करेगा। मार्केट एक रेजिस्टेंस के पास आ रहा है, वहाँ पे आपको ये कैंडल दिख गया तो ये काम नहीं करेगा, ठीक है। ये चीज़ें कोई भी नहीं बताता है, सब चीज़ सब लोग यही बताएंगे कि ये कैंडल बन गया है जी, बाय करो ऊपर चलो, ऐसा नहीं होता है। मैं आपको अब, अब एग्जाम्पल दिखा देता हूँ कि एग्जाम्पल में दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करते हैं। देखो एक चीज़ आप हमेशा समझना, कैंडल क्या जैसा मर्जी हो, मान लो ये रेड कैंडल बना है, अगर ग्रीन कैंडल इसको थोड़ा सा भी ऐसे पूरा कवर कर लेना तो ये कैंडल काम कर जाता है, ठीक है। अगर मान लो रेड कैंडल ये बना हुआ है, रेड कैंडल ये है, और ग्रीन कैंडल क्या हुआ, इसके नीचे जाके यहाँ पे ऐसे क्लोज कर रहा है, पर इसने इसको इंगल्फ नहीं किया, तब ये काम नहीं करेगा।
अब यहाँ पर देखो मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, गैप डाउन करके ओपन हुआ और मार्केट नीचे जाता हुआ। अब यहाँ पर देखोगे आपको साफ साफ यहाँ पर बुलिश इंगल्फिंग कैंडल दिख रहा है। आप कहोगे सर ये तो मिड रेंज में, तो यहाँ पे ये वर्क क्यों किया? देखो अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर आपको ये एक सपोर्ट एरिया देखने के लिए मिल जाएगा। एग्जैक्ट मार्केट वहीं से गया है और वहीं पर ये बना है। मैंने आपको क्या बताया कि ये एक जब सपोर्ट हो तब काम करेगा, ठीक है, एक डाउन ट्रेंड हो तब काम करेगा, ठीक है, जहाँ कोई ट्रेंड लाइन हो तब काम करेगा। तो यहाँ पर देखो आपको एक सपोर्ट एरिया दिख रहा होगा। फर्स्ट टाइम भी यहीं पे, सेकंड टाइम भी मार्केट यहीं से गया था और यहाँ पे थर्ड टाइम फिर से यहीं पे आया और यहाँ पे आपको बुलिश इंगल्फिंग कैंडल देखने के लिए मिल गया। आपका एंट्री यहाँ पे होता, स्टॉप लॉस आपका यहाँ होता। अगर आप रिस्क रिवॉर्ड के रेशियो से चलोगे सबसे पहले फर्स्ट टारगेट तो आपका ये होगा, देन आपका जो भी रिस्क रिवॉर्ड है one is to one, one is to two, वो आपका रिस्क रिवॉर्ड होता। जैसे कि यहाँ पर देखो आप एंट्री करते कॉल की तरफ, यहाँ पे आपका एंट्री होता, आपका स्टॉप लॉस इसके नीचे होता और जो आपका टारगेट है फर्स्ट तो ये वाला होता, क्योंकि ये एक गैप डाउन ओपनिंग था, ठीक है। तो यहाँ पे से आपका ये होता, अगर आपका one is to two risk reward है तो आपका ये वाला होता, तो आपका ईजी यहाँ पर देखो जो टारगेट हिट हो जाता। बट रिमेंबर मैंने आपको ये बताया कि इससे आप बड़े मूवमेंट्स को कैप्चर नहीं कर सकते हो, इसे आप one is to one, one is to two को ही कैप्चर कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर देखो आपको यहाँ पे प्रॉपर एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल दिख रहा होगा। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर यहाँ पे दिख जाए। यहाँ पे देखो आपको प्रॉपर यहाँ पे दिख रहा है बुलिश इंगल्फिंग कैंडल। एक रेड कैंडल बना है और जब ग्रीन कैंडल बना है इसने इसको इंगल्फ कर लिया है, ठीक है, पूरा इंगल्फ कर लिया है। तो हमें साफ साफ पता लग रहा है ये एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल है। और यहाँ पे आप देखोगे एक ये डाउन है, उसके बाद ये वाला बना हुआ है, ठीक है। आप ये वाला देखो यहाँ पर, क्या ये इंगल्फिंग कैंडल इसको बोलेंगे? नहीं बोलेंगे, क्योंकि इसने रेड वाले कैंडल को नहीं कवर अप कर पाया है, तो हम इसे बुलिश इंगल्फिंग नहीं बोलेंगे, हम इसको बुलिश इंगल्फिंग बोलेंगे। क्या हम यहीं पे डायरेक्ट एंट्री कर लेंगे? नहीं, हम यहाँ पे थोड़ा सा पिछला मार्केट का स्ट्रक्चर देखेंगे कि यहाँ पर कोई सपोर्ट एरिया है कि नहीं। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा पिछला मार्केट स्ट्रक्चर देखेंगे तो हमें क्या पता लग रहा है कि मार्केट एक सपोर्ट एरिया पे है। मैंने आपको यही बताया था अभी कि मार्केट एक स्पेसिफिक जगह पे ही काम करता है। ये जो कैंडल है मार्केट में एक स्पेसिफिक जगह पे ही काम करता है। ये एक सपोर्ट एरिया पे है। यहाँ पर देखो आपको पता लगेगा ये एक सपोर्ट एरिया है और एग्जैक्ट मार्केट वहीं पे बना है। ये वाला जो कैंडल देख रही हो मार्केट में उसी जगह पे ये कैंडल बना हुआ है और यहाँ पे आपको साफ साफ पता लग रहा है कि ये बुलिश इंगल्फिंग कैंडल है। तो आप क्या करते हैं, यहाँ पर आपका जो यहाँ पर एंट्री होता, स्टॉप लॉस इसके जस्ट नीचे थोड़ा सा बफर देखिए होता और आपको जो रिस्क रिवॉर्ड है उसके हिसाब से one is to one, one is to two, इसके ऊपर मत जाना क्योंकि कैंडल स्टिक्स पैटर्न की हेल्प से आप बड़े मूवमेंट्स कैप्चर नहीं कर सकते हो।
पर बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न का एक और देखो, यहाँ पर ये मार्केट डाउन ट्रेंड में है और यहाँ पे आपको साफ साफ डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा है। ये बुलिश कैंडल है, फर्स्ट कंफर्मेशन। सेकंड आप देखोगे कि यहाँ पर आपको एक नेकलाइन दिख रहा होगा, ठीक है, और यहीं पे डबल बॉटम पे आप देखोगे बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न बना है। मैंने आपको यही बताया था कि पैटर्न पर बने तो ये बहुत अच्छे से काम करते हैं। तो यहाँ पर देखो बहुत अच्छा यहाँ पर आपको एंट्री एग्जीक्यूट करने का मौका मिल रहा है। तो दूसरा हमारे पास कैंडल आता है मॉर्निंग स्टार कैंडल। ये कैंडल बुलिश कैंडल होता है। ये भी कैंडल एक स्पेसिफिक जगह पे ही काम करता है, जैसे कि डाउन ट्रेंड में एक सपोर्ट एरिया पे और एक ट्रेंड लाइन पे, ठीक है, वो ये वहीं पे ही काम करेंगे। तो यहाँ पर देखो इस कैंडल का सबसे बड़ा साइकोलॉजी यही कैंडल है, ठीक है। ये जो आप नीचे देख रहे होगे इनडिसीजन कैंडल, सबसे बड़ा साइकोलॉजी इसका यहीं पर ही है। यहाँ पर आप देखोगे पहला फर्स्ट कैंडल आपको ऐसे रेड देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ, ये रेड कैंडल है। उसके बाद बनता है यहाँ पे इनडिसीजन कैंडल। सारा खेल इसी पर ही है, इनडिसीजन कैंडल पर ही है। अगर नेक्स्ट कैंडल इसको भी ब्रेक कर दे और इसको भी ब्रेक कर दे, यहाँ पे देन आपको ग्रीन कैंडल देखने के लिए मिल जाए, तो ये सबसे अच्छा काम करता है। तो ये मार्केट में काफ़ी ऊपर ले जाने में हेल्प करता है। बट रिमेंबर, कैंडलस्टिक्स पैटर्न से आप बड़े मोमेंट्स को कैप्चर नहीं कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो इसको भी ब्रेक किया और इसको भी ब्रेक किया, तो इसने क्या किया, दोनों को भी इंगल्फ कर लिया इसने भी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जैसे इसका ब्रेकआउट होता है इसका, तो हम यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे अपना एंट्री एग्जीक्यूट करते हैं और ऊपर की तरफ जाते हैं। स्टॉप लॉस हमारा इसके नीचे होता है। इसके भी दो रूल होते हैं। सबसे पहले आपको ये दिख रहा होगा जब इसका ब्रेकआउट होता है तब एंट्री हमें बढ़िया से मिल जाता है। सेकंड, मान लो ये वाला कैंडल ऐसे बन रहा है, ठीक है, देन हमारा क्या बनता है, indecision candle. Colour doesn't matter है ठीक है, यहाँ पे कलर कोई मैटर नहीं करेगा। अगर मान लो नेक्स्ट हमारा ग्रीन कैंडल बन रहा है, वो यहाँ पर बना है, ठीक है, ये ग्रीन कैंडल बना है और इसको ब्रेक नहीं कर पाया है, ठीक है, इसको ब्रेक नहीं कर पाया, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल का वेट करते हैं। अगर नेक्स्ट कैंडल इसके ऊपर यहाँ पे क्लोज कर जाता है, ठीक है, इसके ऊपर क्लोज कर जाता है, देन यहाँ पर हम अपना एंट्री एग्जीक्यूट करते हैं। जो हमारा स्टॉप लॉस होता है वो इस कैंडल के नीचे यहाँ पर होता है, ठीक है, फिर हम ऊपर की तरफ जाते हैं। तो हम यहाँ पे कॉल की ट्रेड पंच करते हैं। मैं आपको अब एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ कि मार्केट में कैसे काम करते हैं। अब यहाँ पर देखो, आपको यहाँ पर भी मॉर्निंग स्टार कैंडल दिख रहा होगा, बट यहाँ पर देखो ये वाला जो कैंडल है इस कैंडल के ऊपर क्लोज नहीं कर पाया। तो मैंने आपको क्या बताया, नेक्स्ट कैंडल का वेट करो, नेक्स्ट कैंडल अगर इसको ब्रेक कर देता है देन आप यहाँ पे एंट्री एग्जीक्यूट करो, तो यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा, टारगेट आपका वन इस टू वन या वन इस टू टू का होना चाहिए। पर यहाँ पर देखो आप यहाँ पे ऐसा कुछ भी हमें देखने के लिए नहीं मिला। ये जो नेक्स्ट कैंडल है, नेक्स्ट कैंडल ने इसके ऊपर भी क्लोजिंग नहीं दिया, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपना ट्रेड को अवॉइड करेंगे, ठीक है, इस कंडीशन में हम ट्रेड को नहीं करेंगे। अब देखते हैं दूसरा, यहीं पे देखो आपको एक सपोर्ट एरिया दिख रहा है ये वाला, ठीक है, एक सपोर्ट एरिया दिख रहा है और फिर से आपको यहाँ पे मॉर्निंग स्टार कैंडल देखने के लिए मिल गया, ठीक है। हमारा कंडीशन क्या है, ये वाला कैंडल अगर इसको ब्रेक करेगा तो हम ट्रेड लेंगे, पर ये वाला कैंडल इसको ब्रेक नहीं कर पाया, तो हम वेट कर रहे थे नेक्स्ट कैंडल का। नेक्स्ट कैंडल भी अगर ये ब्रेक नहीं कर पाता है तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे ट्रेड को अवॉइड कर देते हैं। नेक्स्ट कैंडल ने क्या इसको ब्रेक किया है, नहीं किया है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ट्रेड को अवॉइड करेंगे। देन आप दोबारा से देखोगे कि फिर से मॉर्निंग स्टार कैंडल बना है एक सपोर्ट एरिया पे, तो इसकी जो एक्यूरेसी है यहाँ पर बहुत हाई है, क्योंकि मॉर्निंग स्टार कैंडल जब एक सपोर्ट एरिया पे बनता है तो उसकी जो एक्यूरेसी होती है बहुत हाई होती है। तो यहाँ पर देखो जब ये कैंडल बना, इनडिसीजन कैंडल के बाद ये ग्रीन कैंडल आप देख रहे हो, क्या इसने इसको ब्रेक किया है, नहीं किया है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल का वेट करते हैं। नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक किया है, यस किया है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा एंट्री होगा इस जगह पे होगा, ठीक है। जो हमारा स्टॉप लॉस होगा इसके नीचे बफर देखिए थोड़ा सा होगा, जो हमारा रिस्क रिवॉर्ड है वन इस टू टू होगा। तो यहाँ पर जो आपका टारगेट होता है, सबसे पहले तो आपका टारगेट ये वाला ही टारगेट होता है, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पे से बहुत चांस है कि मार्केट यहीं से ऐसे पलट जाए, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो मॉर्निंग स्टार कैंडल काम करता है। आई होप इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ लर्निंग पॉइंट्स मिले होंगे अगर आप एक बिगिनर हो तो। तो इसी बात पे एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.